ये वीडियो कंप्लीटली एजुकेशनल पर्पस के लिए है और कुछ भी खरीदे या बेचें तो जो आपके लिए अच्छा है वो कीजिए और ये वीडियो किसी भी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है। इन्फ्लेशन ना कैंसर की तरह है, ठीक है, आपको खाता रहता है और पता बहुत लेट लगता है बहुत से केसेस में, ठीक है। होता क्या है, तब तक सब खत्म हो चुका होता है। अब सेकंड चीज़, हम इन्फ्लेशन की बात नहीं करने वाले यहाँ पे, हम जिस बीमारी की बात करने वाले हैं ना जो हमारे portfolio में लग जाती है, वो एक तरह से ऐसी बीमारी है जो हमें ज़्यादा दिखती नहीं है लेकिन हमें अंदर ही अंदर नुकसान पहुंचाती है। कोई कैंसर का दूसरा टाइप सोच सकते हो या कुछ भी, ठीक है। अब और बीमारियों की बात नहीं करेंगे, अच्छी अच्छी बात करते हैं, लेकिन हाँ, आपके portfolio का रिटर्न बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है अगर आप एक चीज़ ये करते हो तो। और इस वीडियो में ना मैं कह रहा हूँ बहुत से लेसन्स मिलने वाले हैं, एक बहुत ज़बरदस्त portfolio दिखाने वाला हूँ और अगर उस portfolio से आपको कुछ सीखने को मिलेगा ना तो वो है बहुत कुछ, एक लाइन में मैं बता भी नहीं सकता, इतनी चीज़ें आपको सीखने को मिलने वाली हैं इस portfolio से। और अगर मैं बोलूँ, मेरे अभी तक हमने सौ से ज़्यादा वीडियो बना चुके हैं हम mutual fund portfolio reviews की, तो मेरे एक्सपीरियंस में one of the best portfolio है ये, ठीक है। लेकिन फिर भी इसके अंदर एक ऐसी चीज़ है जो दिखेगी नहीं पहली नज़र में और फिर हमें इन दी एंड बहुत नुकसान पहुंचाने वाली है। तो वो क्या है वो देख लेते हैं, चलते हैं स्क्रीन पे। तो यहाँ पे जो लिखा है कि please review my portfolio core funds, इन्होंने इस चीज़ को ना बहुत ध्यान से समझना है। अगर आप चैनल पे पुराने हैं ना तो आप ये कोर फंड और सैटेलाइट फंड वाला एक कंसेप्ट जानते होंगे, लेकिन शायद बहुत से लोग समझ नहीं पाए होंगे। तो जिस तरह से ये नहीं समझ पाए कि कोर फंड वो होते हैं जो हम चेंज नहीं करने वाले बहुत आसानी से, और स्मॉल कैप कभी भी कोर कैटेगरी में आ ही नहीं सकता, ठीक है। और सैटेलाइट आपने पहली बात तो रेशो, ठीक है, मान लिया कि आपने फिफ्टी परसेंट पैसा यहाँ डाल दिया और फिफ्टी परसेंट रफली फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, यहाँ पे ग्यारह हज़ार है, वैसे यहाँ दस हज़ार है कि आपने फिफ्टी फिफ्टी कोर में डाल दिया, लेकिन एक्चुअल में आपने क्या किया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी परसेंट पैसा कोर में है और सेवेंटी परसेंट पैसा सैटेलाइट में है। ये बहुत ख़राब कॉम्बिनेशन इसलिए है क्योंकि सैटेलाइट फंड हमें तीन साल में चेंज करना पड़ेगा और तीन साल में सेवेंटी फाइव परसेंट चर्निंग बहुत ख़राब नंबर आ जाएगा आपके पास, ठीक है, अगर हुई तो बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे 75 होने के चांसेस कम हैं वैसे तो, क्योंकि ये तीनों फंड चलने वाले हैं, ठीक है, तीनों फंड को कंप्लीटली हम सैटेलाइट भी नहीं बोल सकते, तो इस portfolio को आप चला सकते हैं, लेकिन आप ये ज़रूर देख लें कि आपके portfolio में कितना कोर का परसेंटेज है और कितना सैटेलाइट का। कोर फंड वो हैं जो ऐसी कैटेगरी में इन्वेस्ट कर रहे हैं जो ज़्यादा उथल पुथल नहीं करते, जैसे लार्ज कैप हो गया, मल्टी कैप हो गया, मल्टी कैप भी बहुत ज़्यादा उथल पुथल नहीं करता, ठीक है। उसके बाद मिड कैप कैटेगरी के कुछ फंड आते हैं, जैसे कोटक का है मिड कैप, तो वो वाले फंड हैं जो कोर कैटेगरी में आ सकते हैं, ठीक है। सैटेलाइट फंड वो होते हैं जो पूरे पूरे स्मॉल कैप कैटेगरी में हैं, कुछ फ्लेक्सी कैप है। अब ये एक्सेप्शनल भी हो सकता है क्योंकि पराग पारिख फ्लेक्सी कैप कोर में आता है, ठीक है। तो आपको इन चीज़ों को जानना होगा, हमारी पुरानी वीडियोस जाके देखिए, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। आराम से उन वीडियो को समझिएगा, नहीं तो आगे आने वाली वीडियो देख लीजिएगा, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा और नीचे जाते हैं, यहाँ पे इन्होंने मिराई एसेट फैंग में ईटीएफ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अगर ये आपने ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड ऊपर डाल दिया कोई दिक्कत नहीं है लमसम में, इसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है। I am just twenty, I just started my career, want to make more than 1.5 C R पंद्रह in fifteen years, I have to plan top up ten percent, please advise. तो अभी के लिए ठीक है फंड, लेकिन आपको आगे वाले स्टेजेस में इसको ठीक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे जो गोल्डन एडवाइस है वो इधर से आया, focus on earning more to invest more, ten lakh portfolio giving thirty percent is three lakh and fifty lakh portfolio giving twenty percent is ten lakh. यानी कि कहने का मतलब ये है कि थर्टी परसेंट होने के बावजूद भी यहाँ तीन लाख का प्रॉफिट है और यहाँ पे दस लाख का प्रॉफिट है बीस परसेंट होने के बावजूद भी, ठीक है। So focus should be on earning, main focus priority आपकी अर्निंग ही रहनी चाहिए, ठीक है। यहाँ एग्जाम्पल बहुत गलत दिया है, मैं समझ सकता हूँ, बहुत से लोग, मतलब एडवाइस अच्छी है, एग्जाम्पल गलत है, सिंपल सी बात है। क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो इस ऐसी फील्ड में हैं या ऐसे सिनारियोज में हैं कि इतना बड़ा गैप नहीं क्रिएट कर सकते दस लाख से पचास लाख का, वो दस से ग्यारह पे जा सकते हैं, ग्यारह से बारह पे जा सकते हैं, तो एक स्टक वाली चीज़ हो जाती है कि हम वहाँ फंस चुके हैं। अब वो फंसने के बाद आप क्या क्या कर सकते हैं, तीन चीज़ें आपको करनी है। आप अपने स्किल्स को अपडेट कर सकते हैं, आप अपनी नॉलेज को अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन्वेस्ट, अब इन तीन चीज़ों को आपको इक्वली टाइम देना देना है, fifty percent, fifty percent, fifty percent आप अपना स्किल्स पे या नॉलेज पे, इनमें से एक पे ही जाएगा टाइम, और फिफ्टी परसेंट आप अपना इन्वेस्टिंग पे भी टाइम दे सकते हैं। तो इन चीज़ों को इग्नोर मत कीजिए। और अगर आप हंड्रेड परसेंट इन पे फोकस करना चाहते हैं तो नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आप अर्निंग पे फोकस कीजिए, आपका पैसा हम मैनेज करेंगे। और Mutual Fund में बढ़िया रिटर्न कैसे निकालने हैं इतना तो हम जानते ही हैं, और आपको कैटेगरी एवरेज से अच्छे रिटर्न निकाल के देंगे। पुरानी वीडियोस देखेंगे तो आपको समझ ही आ जाएगा। और ये एग्जाम्पल ऐसे जो हमारे व्यूअर्स हैं इनके लिए बहुत अच्छा है। सर मेरी एज ट्वेंटी नाइन है, मैंने बचपन से अभी तक छब्बीस हज़ार की सेविंग की है, मैंने लमसम किया है सब Mutual Fund में पाँच सौ रुपये की, आगे भी करता रहूँगा। मैं कह रहा हूँ मेरे भाई छोड़ दो बेशक, मजाक नहीं कर रहा। शायद ऐसा घटिया एडवाइस तुम्हें किसी ने ना दिया हो, लेकिन ये घटिया एडवाइस ना तुम्हारी लाइफ चेंज कर सकता है। रीज़न देखो, ये छब्बीस हज़ार मैं कह रहा हूँ ठीक है, संभाल के रखो, पैसे की वैल्यू तुमने इतनी जल्दी जान ली, ये पॉजिटिव पॉइंट है। लेकिन ऊपर जो हमने देखा ना कि सबसे ज़्यादा फोकस तुम्हारा तो अभी अर्निंग पे ही रहना चाहिए, अपने स्किल्स को अपग्रेड करो, ठीक है। अभी अपने स्किल्स को अपग्रेड करने का टाइम है, कुछ सीखो। इन्वेस्टिंग में अगर करियर बनाना है, दूसरे लोगों का पैसा मैनेज करना है तो वो करो। अगर इसी में शौक है ना कि इन्वेस्टिंग में बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है, अपना पैसा भी तुम ग्रो कर रहे हो, करो फिर तो, अगर इसी फाइनेंस में करियर बनाना है तो। लेकिन अगर आपको करियर किसी और चीज़ में बनाना है तो मैं कह रहा हूँ सारा फोकस वहीं डाल दो, अपनी पढ़ाई पे फोकस ज़्यादा करो। मैं कह रहा हूँ ये छब्बीस हज़ार रुपये इन दी एंड मैटर नहीं करेंगे, साफ सीधी बात है। मुझे पता है आपने बहुत मेहनत से किए होंगे, शायद मेरी बात बुरी भी लग रही होगी, लेकिन सीरियसली ये पैसे मैटर नहीं करते कि ये छब्बीस हज़ार है या अठारह हज़ार है, ये छब्बीस हज़ार को फूक भी दोगे कहीं पे। अब फूक मत देना, अच्छा नहीं लगेगा, बट स्टिल मैं यही कहना चाहूँगा कि अपने पैसे को आपने समझ लिया, अच्छी बात है, स्किल्स और उस पर फोकस कीजिए। अब आ जाते हैं नीचे, यहाँ पे हम इस portfolio को डिटेल में रिव्यू करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एसेट एलोकेशन देखेंगे इसकी, जो हमने ऊपर portfolio देखा था, थर्टी नाइन परसेंट पैसा किस में जा रहा है आपका पैसा, रफली फोर्टी परसेंट ही है, फोर्टी परसेंट पैसा लार्ज कैप में, थर्टी एट पॉइंट समथिंग जा रहा है मिड कैप में, और ट्वेंटी वन परसेंट जा रहा है स्मॉल कैप में, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है।
बहुत अच्छी बात है कि बहुत अच्छे तरीके से portfolio डिवाइड हुआ हुआ है, ठीक है। उसके बाद बेस्ट स्टॉक्स जो इसमें ऑलरेडी जा रहे हैं वो है जियो फाइनेंस हो गया, persistent system, H D F C bank, tube investment, Zomato, Balkrishna industries, Coforge, मतलब सब कुछ है। आप ये देखो, giant large, giant large, large, mid, mid, top में कोई स्मॉल कैप नहीं है, मिड भी है, जाइंट भी है, लार्ज भी है, तो एक अच्छा है। और टॉप रेटेड कंपनियां हैं, four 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 three four, Prestige वाला छोड़ के बाकी सब अच्छे हैं, ठीक है। बाकी अगर हम एक एक स्टॉक पे नहीं जा सकते ना, इसलिए ठीक है, वो कोई इतना दिक्कत नहीं है। मेनली पैसा आपका India में ही जा रहा है, पराग पारिख की वजह से थोड़ा सा पैसा India से बाहर भी जा रहा है, ठीक है। और अगर हम सेक्टर्स की बात करें तो ट्वेंटी परसेंट फाइनेंशियल कम है और टेक्नोलॉजी में इलेवन परसेंट है, सर्विस में ट्वेल्व परसेंट है। इन दोनों के बीच का गैप आठ परसेंट है, जो बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन स्टिल बहुत अच्छा है portfolio और सेक्टोरल के हिसाब से बहुत बढ़िया है। कैपिटल गुड में पैसा, अब जो सेक्टर हम ढूंढते रहते हैं, हेल्थ केयर, केमिकल, टेक्नोलॉजी, उनमें सब में पैसा अच्छा खासा जा रहा है। केमिकल में सेवन परसेंट बहुत रेयर होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम ऊपर जाएं तो ये portfolio है जिसकी हम बात कर रहे हैं, Motilal Oswal mid cap, Nippon India, Parag Parikh flexi, quant Tata. अगर आप सेम portfolio बना रहे हैं अपना, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये portfolio मेनली सैटेलाइट फंड से बना हुआ है। रिसेंट में और आने वाले साल में बहुत तगड़ा रिटर्न देगा, लेकिन हो सकता है आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा इसके अंदर चेंजेस करने पड़ जाएं, जो कि आपको बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकते हैं। होपफुली आप समझ गए होंगे। इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमें फॉलो करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।